हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं bread pakoda. तो यहाँ पर हमने ले लिया दो प्याज कटे हुए पतले पतले स्लाइसेस में, और हमने डाल दिया दो चम्मच बेसन। अब हम डालेंगे हरा धनिया, कट कर देंगे तो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर हमको थोड़ा थोड़ा ऐड करना है। यहाँ पर हमने ऐड किया चावल का आटा। यहाँ पर हमको डालना है हींग। हम ये ना मैंने सोचा आज नाश्ते पे क्या बनाऊँ, तो मुझे याद आया मैं ब्रेड पकौड़ा बनाती हूँ, बिना वो भी बिना आलू के। तो हमने यहाँ पर नमक भी ऐड कर दिया है। तो इतना टेस्टी बनेगा, इतना टेस्टी मैंने खाया, मुझे मज़ा ही आ गया। तो आप लोग ज़रूर ये रेसिपी बनाइएगा, और अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो हमने यहाँ पर पानी डाल दिया। अब हम इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि ये हम बैटर तैयार करेंगे ये हमको ना ब्रेड के ऊपर ही लगाना है। हम इसको बेसन में अलग से डिप नहीं करने वाले हैं। तो आप लोग देखते रहिएगा। मैंने मिक्स कर दिया। अब हमने यहाँ पर ले लिया है ब्रेड। तो हम ब्रेड को कट कर लेंगे। हमें ऐसे बीच से कट कर देना है। तो जितने हमको ब्रेड तैयार करने हैं तो उतने हम कट कर लेंगे। तो हमने दो लोगों के लिए यहाँ पर तैयार किया था ब्रेड। जितने ब्रेड हैं हमको ऐसे ही कट कर लें सारे। या आपको जितना बनाना हो उतना हिसाब से अपने मसाले हैं, ब्रेड हैं, उसका बैटर तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने दो लोगों के लिए किया था, मैंने ये कर लिया है। तो हमारी ब्रेड कट कर तैयार हो गई हैं। तो हमने यहाँ पर अदरक ऐड कर दिया है। थोड़ा सा सौंफ लेंगे, सौंफ डाल दिया इधर, इससे ना इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे, जीरा भी ऐड कर दिया। हम इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। हमारा बैटर भी अच्छे से बन के तैयार हो गया है। तो हम सुबह के नाश्ते में इसको ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्टी बनने वाला है। तो आप लोग मेरे वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो हमने यहाँ पर जो ब्रेड कट किया था वो रख लिया है। तो ये देखिए, ये जो बैटर बनाया था उनको ना ब्रेड के ऊपर ऐसे लगाना है। बहुत ही इजी बनने वाला है। अब आप जब बनाएंगे इसको तो आपको लगेगा कितनी जल्दी बन गया और कितना टेस्टी बना है। तो हम बार बार बनाकर खाएंगे।
अगर और भी आपको सब्जियां ऐड करनी हो तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर इसमें ना मैंने तो सिर्फ प्याज ही डाला था, पर बहुत ही टेस्टी बना है। हम इसको ऊपर से भी लगा देना, हमने नीचे भी लगाया है, आप देख रहे हैं तो हमने ऊपर से भी इसमें लगाया है। बस ऐसे ही हमको ना सारी ब्रेडियों में bread में करना है। बस हम इसको, हमारा तेल गरम हो चुका होगा तो हम इसको बस ऐसे ही डाल देंगे कढ़ाई में, गर्मा गर्म तेल में। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं हमारा तेल गरम हुआ कि नहीं हुआ। तो हमारा तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें डाल देंगे bread पकौड़ा। ये देखिए हमारा ब्रेड पकौड़ा तलने जा रहा है। मुझे तो लग रहा है कितनी जल्दी खाने को मिल जाए, बहुत ही टेस्टी बनेगा, क्योंकि मैंने एक दिन और भी बनाया था, बहुत ही टेस्टी बना था। मैंने कहा फिर से बनाती हूँ, उस दिन मैंने वीडियो नहीं बना पाया था, तो मैंने कहा आज मैं ये वीडियो भी आप लोगों के लिए डाल दूँगी और मैं खा भी लूँगी। तो हम इसी तरह से दूसरा bread भी डाल दिया इसमें। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो हम इसको उलटते पलटते सेकेंगे अच्छे से। देखिए एक साइड से सीख चुका है अच्छे से, हमको दूसरी साइड भी सेकना है। तो आप लोग ज़रूर ये ब्रेड पकौड़ा बनाकर खाइएगा। हम लोग हमेशा आलू का ही खाते रहते हैं, काफ़ी उसमें टाइम भी लगता है, लेकिन ये झटपट बनने वाला है। तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा और चाय के साथ सर्व करिएगा। तो आप एक चम्मच ले लीजिए या कुछ भी हो, मैंने तो यहाँ पर चिमटे से ही पकड़ लिया था। देखने में मुझे आसानी लग रही थी इससे, तो मैंने करछुल वगैरह नहीं लिया था, ना छन्नी का यूज़ किया था, इसी से निकाला था मैंने। आप लोग जो भी हो आप उसे निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारा एक ब्रेड पकौड़ा तल चुका है, हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। मैंने निकाला और वो फिर से गिर गया। हम इसको देखते हैं इसके क्या हाल चाल है। ये भी अच्छे से भुन चुका है। तो हमने यहाँ पर ले लिया है टोमेटो सॉस। अब हम सर्व करने जा रहे हैं। तो ये देखिए एक दो तीन चार। तो आप लोगों को मतलब मन कर रहा होगा देख के खाने को मिल जाए, तो आप लोग जल्दी जल्दी आ जाइए और खा जाइए। और ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी ये देखिए बन गया हमारा ब्रेड पकौड़ा। इतना टेस्टी टेस्टी लग रहा है, यमी यमी सा। तो जाइए जल्दी जल्दी अपनी किचन पर बनाइए, कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्याज से बनाना है। सारे मसाले तो रहते हैं डेली यूज के लिए। ये देखिए कितना टेस्टी बना होगा, एकदम कुरकुरा, स्पाइसी नहीं, नहीं है ज़्यादा, एकदम सिंपल से बनाया है। तो मैंने इसको टेस्ट करके देखा है, बहुत ही अच्छा टेस्ट है। तो अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर।